इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें live history india.
उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ अपने तहजीब, नफासत और नवाबों के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता ही है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि लखनऊ शहर में खूबसूरत इमारतों का ख़जाना है। उनमें से एक है लखनऊ का हज़रतगंज मार्केट, जो शहर के बीचों बीच है। 21वीं सदी के लखनऊ में आज भी लखनऊ वालों के लिए 200 साल से भी ज़्यादा पुराना हज़रतगंज मार्केट मनोरंजन का सबसे बड़ा केंद्र बना हुआ है। अंग्रेज़ों के सत्ता में आने से पहले हज़रतगंज नवाबों का बसाया हुआ सबसे बड़ा बाजार था। लखनऊ के लोगों को हज़रतगंज में वक्त गुजारना अच्छा लगता है और इसे गंजिंग कहा जाता है, जिसका मतलब होता है शहर के सबसे ज़्यादा रौनक और चहल पहल वाले इलाके हज़रतगंज की गली कूचों में खाना पीना और घूमना फिरना। हज़रतगंज का पुराना नाम मुनव्वर बख्श था। इसका नाम मुनव्वर बख्श कोठी पर रखा गया था। उस वक्त वहाँ यूरोपीय तरस की कई कोठियाँ थीं, जिनका इस्तेमाल नवाबों के अंग्रेज़ मेहमानों को ठहराने के लिए किया जाता था। ये इलाका तमाम अहम कोठियों और महलों के करीब था। ये सभी खूबसूरत इमारतें नवाब सआदत अली खां के दौर में बनवाई गई थीं। सआदत अली खान सौंदर्यता के प्रेमी थे। दिलकुशा कोठी पैलेस जैसी कई रिहायशी आलीशान इमारतें उन्होंने ही बनवाई थी। सन 1827 में जब नवाब नसीरुद्दीन हैदर ने हुकूमत की बागडोर संभाली तो उनका दरबार रंगारंग से भरा हुआ था। उन्होंने सरकार चलाने का कामकाज काबिल हाथों को सौंपकर खुद जिंदा दिली ज़िंदगी गुजारी। नवाब नसीरुद्दीन हैदर नाजुक और नफीस पसंद के जिंदा दिल इंसान थे। यही वजह थी कि उन्होंने गद्दी पर बैठते ही अवध के सबसे बड़े बाजार की शक्ल में उसी साल मुनव्वर बख्श की बुनियाद रख दी थी, जहां पहली बार चाइना और कप्तान बाजार बनवाए गए थे। इन बाजारों में चीन, जापान, बेल्जियम और यूरोप से आया शानदार सामान बेचा जाता था। लेकिन सन 1837 में नवाब साहब को उनके वफादारों ने ही जहर देकर मार दिया। सन 1842 में इस बाजार का नाम बदलकर हज़रतगंज रख दिया गया, जो कि नवाब अमजद अली खां के नाम पर रखा गया था, जिन्हें लोग हज़रत कहकर बुलाते थे।
पहली जंग आज़ादी के बाद सन 1857 में अंग्रेज़ों ने लखनऊ को अपने कब्ज़े में ले लिया था। इसके बाद हज़रतगंज को लंदन के खूबसूरत क्वीन स्ट्रीट बाज़ार की शक्ल दी गई। सन 1860 में इसे दोबारा बनाया गया। अंग्रेज़ों की आवाजाही को आसान बनाने के लिए चौड़ी सड़कें बनाई गईं। वहाँ ऐसी दुकानें बनाई गईं जहाँ दुकानदार अपनी दुकानों के ऊपर बने मकानों में ही रहते थे। यहाँ नए अंदाज के शोरूम, मैखाने, होटल, रेस्टोरेंट, सिनेमा हॉल, दफ्तर और कंपनियां खुल गईं। इसके अलावा मार्केट में गुर्जरी, हैंडलूम एम्पोरियम और गांधी आश्रम भी था। यहाँ बेहतरीन मैखाने बनाए गए थे। प्रिंस ऑफ वेल्स नाम का बिलियर्ड रूम था जो आज कपूर्स होटल है। बेहतरीन कैपिटल और मेफेयर थिएटर थे। नए हज़रतगंज में cathedral church, coffee house, Sahu cinema, GPO और एक हनुमान मंदिर भी है। सन 2010 में 200वीं सालगिरह के मौके पर हज़रतगंज का रूप रंग बदला गया, जो बहुत ज़रूरी भी हो गया था। सभी इमारतों पर एक ही तरह का रंग रोगन किया गया। पत्थर की राहदारियां बनाई गईं। पुरानी तर्ज पर विक्टोरियन स्टाइल के लैंप और बेंचेस लगाई गई ताकि लोगों को हज़रतगंज का वो शानदार इतिहास याद रहे जो एक बड़ा व्यापारिक केंद्र के साथ एक ऐतिहासिक आकर्षण है। हज़रतगंज की कहानी बहुत पहले शुरू हुई थी और आज भी लखनऊ के लिए मनोरंजन की सबसे बड़ी जगह यही है। गंजिंग प्यार और मोहब्बत भरा एक शब्द है जिससे हज़रतगंज की तमाम खूबसूरती जाहिर हो जाती है, जिसमें खरीदारी और खाना पीना सब शामिल है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ शान और शौकत है, तफरीह है, आराम और सुकून भी है।